जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल sociology classes पर। तो आज हम देखने वाले हैं अभी जो एग्ज़ाम का पैटर्न चल रहा है उसमें नए नए क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो कि रिपीट होने की संभावना रहती है, तो उसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। इससे पहले ज़रूरी सूचना यह है कि अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको नाइन ए एम और नाइन पी एम पर लाइव क्विज करवाए जाते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पूर्वगामी सर्वेक्षण को मुख्य सर्वेक्षण का लघु प्रतिरूप नाम दिया है। तो पूर्वगामी सर्वेक्षण को मुख्य सर्वेक्षण का लघु प्रतिरूप सी ए मोजर कहते हैं। उसके बाद प्रतियोगिता किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वैयक्तिक या सामूहिक प्रयास है जिसमें कोई एक ही हासिल कर सकता है। तो यह कथन जी आर लेस्की से संबंधित है कि प्रतियोगिता किसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए वैयक्तिक या सामूहिक रूप से प्रयास कई समूहों का प्रयास होता है जिसमें किसी एक व्यक्ति या समूह को ही प्रतियोगिता हासिल होती है। तो ये लेस्की हैं। अगला है माता पिता एवं वरिष्ठ नागरिकों के भरण पोषण एवं कल्याण अधिनियम पारित हुआ है। तो यह 2007 में हुआ है। अभी तक एक कई स्टेट लेवल के एग्जाम, पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम आदि में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला है उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र द्वारा निःशक्त जनों के प्रोत्साहन देने हेतु विश्व दिव्यांग दिवस मनाया गया। तो विश्व दिव्यांग दिवस जो मनाया जाता है वह तीन दिसंबर को मनाया जाता है। अगला है संपूर्ण समाज का समाजीकरण के अभिकरण के रूप में कार्य करता है तथा प्रत्येक व्यक्ति जिसके साथ वह संपर्क में आता है वह किसी न किसी रूप में समाजीकरण का एजेंट होता है। तो किसका कहना है कि जो व्यक्ति समाज में निकलता है और किसी न किसी के संपर्क में आता है तो सामने वाला व्यक्ति समाजीकरण के एक एजेंट के रूप में कार्य करता है। तो यह जे एच फिक्स जे एच फिक्टर का कहना है। अगला है प्रत्यक्ष नियंत्रण और अप्रत्यक्ष नियंत्रण की बात की है। तो प्रत्यक्ष नियंत्रण और अप्रत्यक्ष नियंत्रण की बात कार्ल मैनहीम करते हैं। अगला प्रश्न है नगरीकरण एक बैलून की तरह है जिसमें प्रत्येक समाज वैज्ञानिक अपना ही अर्थ निकालते हैं या भरते हैं। तो किसने कहा कि नगर नगरीकरण जो है एक बैलून की तरह है जिसमें जो प्रत्येक समाज वैज्ञानिक या समाजशास्त्री हैं उसे अपना अपना अर्थ लगाकर भरते हैं। तो टी जी मैगी है।
मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में पारित हुआ था। अगला है, भारत में प्रेम विवाह के सैद्धांतिक सॉरी भारत में प्रेम के सैद्धांतिक और व्यवहारिक पक्षों को जितनी महत्ता प्राप्त है उसकी हमारे लिए पश्चिम वालों के लिए कल्पना ही संभव नहीं है। तो किसने कहा कि भारत में प्रेम एक सैद्धांतिक और व्यवहारिक रूप से अधिक महत्व प्रदान किया जाता है, जैसा कि हमारे पश्चिमी समाजों में कल्पना करना संभव नहीं है। तो रिचर्ड स्मिथ स्मिथ ने यह कहा है। अगला है इन्वेस्टिगेशन ऑफ इंडियन स्टेट। तो इन्वेस्टिगेशन ऑफ इंडियन स्टेट जो है पीबी मेनन की पुस्तक है। प्राथमिक और द्वितीयक आत्मसातकरण की अवधारणा मिल्टन गार्डनर के द्वारा दी गई, गार्डन के द्वारा दी गई। प्राथमिक और द्वितीयक आत्मसातकरण की अवधारणा मिल्टन गार्डनर से संबंधित है। अगला है नातेदारी एक छड़ी है जिसके सहारे व्यक्ति जीवन भर रहता है। तो नातेदारी एक छड़ी है जिसके सहारे व्यक्ति जीवन भर रहता है, या ऐसा रेमंड फर्थ कहते हैं। अगला है जाति व्यवस्था की विशेषता संचित असमानता है, लेकिन वर्ग व्यवस्था की विशेषता विकीर्ण असमानता है। यह कथन संबंधित है। तो यह कथन राम आहूजा से संबंधित है कि जाति व्यवस्था की विशेषता संचित असमानता से है, लेकिन वर्ग व्यवस्था की विशेषता विकीर्ण असमानता से है। अगला है एकीकृत बाल विकास योजना जो है 1975 में आई है। सांप्रदायिकता के छह आयामों का उल्लेख किसने किया है? आत्मसात्मीकरण, कल्याणकारीकरण, पलायनवादीकरण, प्रतिकारात्मक, अलगाववादी तथा पृथकवादी। तो सांप्रदायिकता के छह आयामों का उल्लेख टी के उम्मन करते हैं। इन्होंने छह आयामों की चर्चा की है। इन्होंने पहला बताया कि आत्मसातकरण होता है, कल्याणकारी होता है, पलायनवादी भी होता है, प्रतिकारात्मक होता है, अलगाववादी होता है और पृथकवादी होता है। अगला है गुलामगिरी पुस्तक में जाति व्यवस्था की आलोचना की है। तो गुलामगिरी जो पुस्तक है वह उसमें जाति व्यवस्था की आलोचना जो करती हैं वह महात्मा फूले, ज्योतिबा राव फूले जी हैं। अगला, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो यह 2004 में स्थापित हुई है। अगला है भारत में उपेक्षित समूहों की सामाजिक और राजनीतिक स्थिति का विश्लेषण करने के लिए उपाश्रित की अवधारणा दी है। तो भारत में अपेक्षित समूहों की सामाजिक और राजनीतिक स्थिति का विश्लेषण करने के लिए जो उपाश्रितता की अवधारणा दी है वह रणजीत गुहा ने दिया है। इनके अलावा डेविड हार्डीमैन, ये सब भी उपाश्रित, भीमराव अंबेडकर हो गए, डेविड हार्डीमैन प्रमुख उपाश्रित या अधीनस्थ समूह परिप्रेक्ष्य से जुड़े हुए हैं। अगला है विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया गया तो यह 12 जून को मनाया जाता है। भ्रष्टाचार निरोध अधिनियम मनाया गया तो यह 1988 में पारित किया गया था भ्रष्टाचार निरोध अधिनियम। तो यह अभी क्वेश्चन मैचिंग वाले में दे देते हैं। अगला, शरीर और व्यक्तित्व की प्रकार्यात्मकता पर आध्यात्मिक मदिरापान के प्रभाव का मदपान कहते हैं। तो किसने कहा कि शरीर पर और व्यक्तित्व की प्रकार्यात्मकता पर जब अत्यधिक मदिरापान का प्रभाव हो तो उसे मदपान कहते हैं, तो डब्ल्यू सी रेकलस कहते हैं ऐसा। अगला है बचत की इच्छा बेरोजगारी का कारण है। बचत की इच्छा बेरोजगारी का कारण है तो ऐसा जे एम किन्स कहते हैं कि आम आदमियों की इच्छा जो बचत की होती है, इस कारण से लोग बेरोजगार होते हैं। अगला है urban heat island effect. Urban heat island effect जो है शहरी विकास के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में तापमान में वृद्धि जब हो रहा है उसको अर्बन हीट आइसलैंड इफेक्ट या अवधारणा के नाम से जाना जाता है। अगला है भारतीय समाज खुला नहीं होते हुए भी बंद समाज नहीं रहा है। तो ए आर देसाई का कथन है कि भारतीय समाज खुला नहीं होते हुए भी बंद समाज भी नहीं है। अगला है कृषक वर्ग को पिछड़े वर्ग का सार कहा है तो कृषक वर्ग को पिछड़े वर्ग का सार आंद्रे बेतई मानती हैं। उद्यम पूंजी कोष की स्थापना, उद्यम पूंजी कोष की स्थापना 2014 में अनुसूचित जातियों के व्यावसायिकता के लिए किया गया है। अगला है सहयोग की व्यवस्थित व्याख्या करने वाले सर्वप्रथम व्यक्ति थे। तो सहयोग की सर्वप्रथम व्यक्ति बात करते हैं जीबी को, यह भी कई एग्जामों में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला है मानवीय संबंधों में संघर्ष सदैव उपस्थित रहने वाली प्रक्रिया है। तो यह परिभाषा किसने दी कि मानवीय संबंधों में संघर्ष सदैव उपस्थित रहने वाली प्रक्रिया है, तो ऐसी बात करते हैं किंग्सले डेविस। अगला है असली का रेगिस्तान, द डिजर्ट ऑफ रियल, यह पुस्तक किससे संबंधित है? तो असली का रेगिस्तान या द डिजर्ट ऑफ रियल जो पुस्तक है बॉड्री लार्ड से संबंधित है। कीबोर्ड शब्द संबंधित है, तो कीबोर्ड शब्द की जो बात की है वह फिलिप डेक, फिलिप के डिक ने किया है। कीबोर्ड शब्द फिलिप के डिक ने इसकी जो है प्रतिपादन किया है।
अगला है, वास्तविकताओं को विश्वास प्रणालियों से संबंधित किया है। तो कौन वास्तविकता को विश्वास की प्रणालियों से जोड़ के देखते हैं? तो डब्ल्यू टी एंडरसन है। अगला पॉइंट है, एक कल्पित आधारित विरोध की तलाश करते हैं। तो किसने एक कल्पित द्विधारी या द्विआधारी विरोध की बात की है? तो यह जैक्स दरीदा है। अगला है, सूचना युग की बात करते हैं, इंफॉर्मेशन सोसाइटी की बात करते हैं, लियो टॉड। अगला है, पैक्टोनिज्म निगरानी शक्ति एवं ज्ञान के संदर्भ में किसने इसकी चर्चा की है? पैक्टोनिज्म निगरानी की बात तो मिशेल फूको है। अगला है, धर्म को पागलपन से जोड़कर देखते हैं, तो क्रिस्टोलर जो है धर्म को पागलपन से जोड़ के देखते हैं। वहीं कार्ल मार्क्स ने धर्म को अफीम माना है। अगला है, संरचनावाद के प्रणेता माने जाते हैं, तो संरचनावाद के प्रणेता माने जाते हैं बी वुंट। कौन? We William Wundt. आपने कई जगह देखा संरचनावाद, यहाँ पे जो है आप डाउटफुल क्वेश्चन माना जाएगा, लेकिन जो वहाँ पे आंसर माना गया था उसमें विलियम वुंट को माना गया था। वहाँ पे कहीं कहीं आपको भाषावादी संरचना सोसरे माने जाते हैं, समाज सामाजिक संरचनावाद की बात करते हैं आपके ले लेविस स्ट्रास। तो यहाँ केवल संरचनावाद की बात की, की गई है। तो आयोग ने जो वहाँ पे अदर ऑप्शन नहीं थे तो विलियम वुंट ने को जो है माना है। अगला है, संस्कृति की पहचान को हमारे बारे में लगातार बदलते विवरण की चर्चा की है। तो संस्कृति की पहचान लगातार बदल रहा है, उस, इसके विवरण की बात किसने की है? हॉल। हॉल ने की है कि संस्कृति की जो पहचान इस समय बदल रही है उसके विवरण की बात हॉल करते। अगला पॉइंट है, किसने अपनी पुस्तक द ब्यूटीफुल ट्री में विद्वानों की इन गलत धारणाओं का उल्लेख किया है कि भारत में अंग्रेजों के आने से पहले शिक्षा की स्थिति खराब थी। तो द ब्यूटीफुल ट्री जो पुस्तक है यह धर्मपाल से संबंधित है। तो धर्मपाल जी कहते हैं कि जो अंग्रेज़ों की धारणा रही है वह गलत रही है कि भारत में अंग्रेज़ों के आने से पहले शिक्षा की स्थिति खराब थी, लेकिन खराब नहीं थी। अंग्रेज़ों से आने से पहले जो है भारत की शिक्षा संपन्न थी। नालंदा जैसे प्रसिद्ध प्रसिद्ध विद्यालय थे, ये सब थे। मुगलों के काल के पहले भारत की शिक्षा जो है काफ़ी संपन्न रहा है।
अगला है, आधुनिक समाज के सार्वजनिक और व्यक्तिगत क्षेत्रों में परिवर्तन से जुड़े हुए हैं। तो आधुनिक समाज में सार्वजनिक एवं व्यक्तिगत क्षेत्रों में परिवर्तन की बात करते हैं Jurgen Habermas, simians cyborgs, simians cyborgs and human उन्नीस सौ इक्यानवे पुस्तक संबंधित है। तो यह डा, डाना हार्वे है। तो साइबोर्ग्स एंड ह्यूमन जो उन्नीस सौ इक्यानवे पुस्तक है, यह इस समय को वर्तमान लेटेस्ट जो टॉपिक चल रहे हैं उस पर पूछी गई पुस्तक है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट। विज्ञान में कभी भी संसार की वास्तविकताओं को सत्यापित नहीं कर सकता है, इसका कार्य मिथ्या सिद्ध करना है और यह दिखाना है कि क्या नहीं है और क्या होगा। किसने कहा विज्ञान कभी भी संसार की वास्तविकताओं को सत्यापित नहीं कर सकता है, इसका कार्य मिथ्या सिद्ध करना है, जो गलत धारणाएं हैं उसको सिद्ध करना है और यह दिखाना है क्या नहीं है और क्या होगा। तो ऐसा कथन जो है कार्ल पॉपर का है। अगला है रूपावली पैराडाइम विश्व को सामान्य तरीके से देखने का माध्यम है जो सुझाव देता है कि विज्ञान में क्या देखना है और क्या करना है, सैद्धांतिकरण होना चाहिए, विचार संबंधित है। तो थॉमस कुहन है जो कहते हैं कि रूपावली या पैराडाइम विश्व को समान तरीके से देखने का एक माध्यम है जो यह सुझाव देना है कि विज्ञान को क्या करना है, क्या देखना है। किसने कहा कि लिंग की विभिन्नता सांस्कृतिक उत्पाद है? लीला दुबे। तो लीला दुबे कहते हैं लैंगिक विभिन्नता जो है सांस्कृतिक उत्पाद है। अगला है the unquiet woods ecological changes and the peasant residence in the Himalayas पुस्तक के लेखक कौन है? तो the unquiet woods ecologic changes peasant residence in Himalayas पुस्तक के लेखक जो है रणजीत गुहा है। अगला है श्रम का लिंग आधारित विभाजन न केवल सार्वभौमिक है बल्कि ऐसा होने का कोई खास कारण नहीं है। तो अन्ना ओकले मानते हैं कि श्रम का जो लिंग आधारित विभाजन है यह सभी जगह पाया जाता है और ऐसा विभाजन का कोई खास कारण नहीं बताया गया है। अगला है व्हाट इज़ प्रॉपर्टी जो पुस्तक है यह प्रूधो से संबंधित है। डी स्किलिंग शब्द को प्रतिपादित किया है तो हैरी बेवरमैन ने डी स्किलिंग शब्द की बात की है। डी स्किलिंग शब्द मतलब व्यक्तियों की कार्य कुशलता में जो कमी आ रही है उसकी बात करते हैं। और डी स्कूल करके एक पुस्तक है वह इवान इलिच से संबंधित है, वह भी ध्यान रखेंगे। अंडरस्टैंडिंग डिजिटल कल्चर पुस्तक से संबंधित है तो अंडरस्टैंडिंग डिजिटल कल्चर की बात करते हैं विसेंट मिलर। तो ये जो पुस्तक है ये सब अभी हाल फिलहाल के एग्जाम में पूछे गए पुस्तक हैं।
अगला है, गृह विज्ञान होना सामाजिक बहिष्करण का सबसे निम्न स्वरूप है, सॉरी गृहविहीन होना सामाजिक बहिष्करण का सबसे निम्न स्वरूप है। तो ऐसा एंथनी गिडिंग्स कहते हैं, जिनके पास घर नहीं है उनका जो है सामाजिक बहिष्करण का सबसे निचला स्तर या स्वरूप है। अगला है alienation and freedom the factory worker and his industry पुस्तक है। तो रॉबर्ट बोलनर ने एलिनिएशन एंड फ्रीडम की बात की है, अलगाव the factory worker and his industry से रॉबर्ट बोलनर। अगला है सविनय अवज्ञा शब्द का सर्वप्रथम उपयोग किया गया था। तो सविनय अवज्ञा सर्वप्रथम उपयोग हेनरी डेविड थोरो ने किया है, बाद में इसको महात्मा गांधी ने भारत में प्रयोग किया था। मौन वस्तु विनिमय, मौन वस्तु विनिमय किन जनजातियों में पाई जाती है? तो सेमांग और सकाई जनजाति में मौन वस्तु विनिमय पाई जाती है। सिडनी बारबा ने विशुद्ध राजनीतिक संस्कृति के प्रकारों की चर्चा की है। तो सिडनी बारबा जो है संकीर्ण राजनीतिक, पराधीन और सहभागी राजनीति संस्कृति की बात करते हैं। The study of rural society पुस्तक है, तो the study of rural society की बात जे एच कॉब और ब्रूनर, ब्रून, ब्रूनर से संबंधित है। अगला है डिक्लाइन द वेस्ट पुस्तक संबंधित है। डिक्लाइन द वेस्ट पुस्तक ओस्टवाल्ड स्पेंगलर से संबंधित है। पैट्रोजे, पैट्रोनेज एंड एक्सप्लॉयटेशन पुस्तक संबंधित है। तो पैट्रोनेज एंड एक्सप्लॉयटेशन जो पुस्तक है वह जॉन ब्रोवेन से संबंधित है। अगला कथन है कि बाजार में नेतृत्व करने वाले, शहरीकरण को धीमा करने वाले या हतोत्साहित करने के सभी प्रयास विफल और अनुत्पादक रहे हैं। तो यह रोजर जेटर का कहना है कि बाजार के नेतृत्व करने वाले शहरीकरण को धीमा करने वाले जितने भी प्रयास किए हैं सब असफल या विफल या अनुत्पादक रहे। अगला है जाति व्यवस्था को हिंदू धर्म का फौलादी ढांचा मानते हैं। तो जाति व्यवस्था का हिंदू धर्म का फौलादी ढांचा ए आर देसाई मानते हैं। अगला है शिक्षा का अर्थ नई पीढ़ियों को औपचारिक रूप से सामाजिक विरासत को हस्तांतरित करना है। तो यह जो है जिन्सबर्ग से संबंधित है। शिक्षा का अर्थ नई पीढ़ियों को औपचारिक रूप से सामाजिक विरासत को हस्तांतरित करना है। अगला है scientific sir, social survey and research जो पुस्तक है यह बहुत पूछी जाती है, तो यह पी बी यंग से संबंधित है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।